हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बहुत ही इम्पॉर्टेंट kitchen tips शेयर करने जा रही हूँ जो आपके पूरे फैमिली के लिए एंड आपके हेल्थ के लिए बहुत बहुत ज़्यादा ही यूज़फुल होने वाला है। तो इस वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर देखिएगा एंड चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिएगा। तो चलिए लेट नहीं करते, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो यहाँ जो मेरा पहला टिप्स है वो मसालदानी के ऊपर है। जैसा कि मसालदानी हम सबके घर में होता है, बट प्लास्टिक के भी मसालदानी आते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट करूँगी कि आप प्लास्टिक का मसालदानी यूज़ ना करें, स्टील का करें। जैसे कि ये मेरा स्टील का है और प्लास्टिक के मसालदानी को अवॉइड करिए क्योंकि वो हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है। तो यहाँ मैं आपको एक दूसरा टिप्स भी बता रही हूँ। जब भी हम इसके अंदर मसाला रखते हैं तो साइड साइड में ऐसा होता ही है कि वो गिर जाता है। जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूँ, अभी मेरा साइड साइड में कितना ही गिर गया है और इसे डेली डेली क्लीन करना तो संभव नहीं हो पाता है, इसलिए मैं आपको यहाँ पे एक बहुत अच्छा टिप्स बता रही हूँ। सबसे पहले जो ये गिरा हुआ है इसे आप क्लीन कर लीजिए। इसे बहुत अच्छे से क्लीन और ड्राई करने के बाद मैं यहाँ पे लगाने जा रही हूँ किचन में यूज़ होने वाले पेपर टॉवल को। एंड मैं आपको बताऊँगी कि यहाँ पे इसकी जगह आप क्या लगा सकते हो। इसकी जगह आप पेपर भी लगा सकते हो और जो टिश्यू पेपर आते हैं उसे भी लगा सकते हो। मैंने ये किचन वाले लगाए हैं एंड ये थोड़ा सा बड़ा है, देखिए साइड साइड से कुछ ज़्यादा ही ऊपर आ गया, तो मैं इसे कट कर लूँगी और फिर मैं इसे इसमें लगा दूँगी। इसके बाद जो मसाले मैं इसमें रखूँगी, डेली यूज़ करूँगी, निकालूँगी। एंड जब जब आपका मसालदानी गंदा हो जाए तो आप टिश्यू पेपर को चेंज कर दीजिए, तो इससे आपका काम बहुत आसान हो जाएगा और जो गंदगी है वो इसके नीचे जमेगी नहीं। तो आई होप आपको ये टिप्स पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आ रही है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए चलते हैं अपने दूसरे टिप्स की तरफ। यहाँ जो मेरा दूसरा टिप्स है वो है साल्ट के ऊपर, नमक के ऊपर। कई बार कई घरों में देखा जाता है कि हम जो नमक है उसे प्लास्टिक के बॉटल में रखते हैं, बट प्लास्टिक में रखना हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है, खास करके नमक। कोई चीज़ आप अगर रख रहे हो तो भी चलेगा, पर नमक स्पेशली मैं बोल रही हूँ, आप इसे प्लास्टिक में मत रखिए। आप इसे कांच में या फिर जो या फिर जो सेरेमिक के जार आते हैं आप उसमें रखिए, बट इसे प्लास्टिक में बिल्कुल मत रखिए क्योंकि ये आपके लिए और आपके फैमिली के हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो आई होप आपको ये टिप्स पसंद आई होगी। तो चलिए चलते हैं अपने तीसरे और इम्पॉर्टेंट टिप्स की तरफ। तो यहाँ जो मेरा तीसरा टिप्स है वो है एल्युमिनियम फॉयल के ऊपर। इसका यूज़ हम फूड रैपिंग के लिए करते हैं या फिर रोटी के लिए करते हैं या बच्चों के स्कूल में जो हम टिफ़िन देते हैं या हस्बैंड के ऑफिस के लिए जो टिफ़िन देते हैं उसमें यूज़ करते हैं। बट इसका यूज़ आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए क्योंकि ये हेल्थ के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होता है। तो इसकी जगह आपको पेपर फॉयल का यूज़ करना चाहिए। ये वाले देखिए पेपर फॉयल्स आते हैं एंड मार्केट में बहुत ईजिली अवेलेबल है, आपको मिल जाएगा। पहले मैं भी एल्युमिनियम फॉयल का यूज़ करती थी, बट जब से मुझे पता चला है तो मैंने स्किप करके इसे रिप्लेस कर दिया है बिल्कुल एल्युमिनियम फॉयल को और मैं इसका यूज़ करती हूँ। ये वाले जो फॉयल है आप देख रहे हो पेपर फॉयल, ये आपको मैकडी वगैरह में भी मिल जाएगा जिसमें बर्गर वो देते हैं। तो पेपर फॉयल आपके हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, एल्युमिनियम फॉयल बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, तो इसको आप बिल्कुल ही रिप्लेस कर दो अपनी किचन में। तो आई होप आपके टिप्स पसंद आएगी। चलिए चलते हैं अपने चौथे टिप्स की तरफ। तो यहाँ जो मेरा चौथा टिप्स है ना वो है प्लास्टिक के डब्बे के ऊपर। कई बार क्या होता है हमारे घर में प्लास्टिक के डब्बे आ जाते हैं, बिस्किट के या फिर ऐसे भी बहुत से आ ही जाते हैं घर में, तो उसमें हम चीनी रख लेते हैं, दाल रख लेते हैं या फिर कोई भी ऐसी ग्रॉसरी का सामान रख देते हैं। बट मैं आपको यहाँ सजेस्ट करूँगी कि आप उसमें बिल्कुल भी मत रखो, क्योंकि जो लो क्वालिटी के प्लास्टिक होते हैं ना उनकी जो क्वालिटी है वो अच्छी नहीं होती, क्योंकि वो लो क्वालिटी के बने रहते हैं और वो हमारे हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। उसकी जगह आप रिप्लेस करके कांच के ले आइए, नहीं तो आप आ, स्टील के ले सकते हैं, नहीं तो आप सेरेमिक के जार ले सकते हैं। जैसे कि ये देखिए मेरे सेरेमिक का जार है, इसमें भी मैंने अपने शुगर, चाय की पत्ती या फिर आप जो भी चीज़ इसमें रखना चाहते हो रखो, पर लो क्वालिटी के जो प्लास्टिक आते हैं ना आप उसे अवॉइड करो कुछ भी सामान रखने का। तो आई होप आपको ये टिप्स पसंद आई होगी। तो यहाँ जो मेरा आखिरी टिप्स है वो है प्लास्टिक के बॉटल के ऊपर। कई बार क्या होता है हमारे घर में बॉटल तो होता ही है, ये प्लास्टिक वाले जो बॉटल हैं वो सबके घर में देखे ही जाते हैं ऑलमोस्ट, बट ये जो प्लास्टिक के बॉटल होते हैं वो हमारे हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है। तो आप इसको स्किप करके ये स्टील वाले बॉटल ले आइए, थर्मल वाले बॉटल है, ये बहुत ईजिली मार्केट में मिल जाता है। एंड मैं तो अपनी बेटी के स्कूल में जो बॉटल देती हूँ उसको भी मैं प्रेफर करती हूँ कि स्टील का ही दूँ। जैसे कि ये देखिए ये प्योर अंदर से स्टील है एंड बच्चे हैं तो बाहर से कुछ ऐसा डिज़ाइन है तो चलता है, बट अंदर मैं प्लास्टिक अवॉइड करती हूँ। एंड मेरे पास इस तरीके के दो बॉटल हैं, दो से तीन बॉटल हैं बच्चे वाले, तो जो वो भी स्टील के ही हैं। तो आपको भी मैं सजेस्ट करूँगी कि आप प्लास्टिक अवॉइड करके अपने बच्चों को और अपने घर में आप अवॉइड करके स्टील के ले आइए। स्टील हमारे हेल्थ के लिए सबसे सबसे अच्छा है। तो आई होप आपको ये टिप्स पसंद आई होगी। एंड यहाँ लास्ट में मैं आपको लंच बॉक्स आइडिया दे रही हूँ कि आप ऑफिस में हस्बैंड को एंड बच्चों को स्कूल में क्या दे सकते हो। तो आप चाइनीज़ भी दे सकते हो, उन्हें बहुत पसंद आएगा, कुछ अलग सा लगेगा। मैंने यहाँ चिली पनीर बनाया था एंड फ्राइड राइस बनाया था जिसमें ढेर सारी वेजीज डाला था। यहाँ स्वीट्स में मैंने गुलाब जामुन दिया है जो कि सबका बहुत फेवरेट होता है। तो आई होप आपको ये लंच बॉक्स आइडिया पसंद आया होगा। एंड चलिए फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक आप रखिए अपना ख्याल। एंड वीडियो पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और वो जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे।